Hello friends, welcome back to our channel. तो देखिए अरिका पाम है और इसमें कितना अच्छा से खुद से नया नया ब्रांच आने लगा है देखिए। और मैं अभी इसका कुछ भी नहीं की हूँ, ना खाद डाली हूँ, ना कुछ की हूँ और इसका पूरा अच्छा ग्रोथ स्टार्ट हो गया है। इधर देखिए मैं अपने गेट के सामने जो लगाती हूँ, इधर जो एलिफेंट प्लांटर था उसमें मैं सदाबहार लगाई थी और इधर जितना भी पौधा लगाई थी, जितना क्रिसेंथियम को उठा के लाई थी, सब इधर ही रखी थी। ये सॉन्ग ऑफ़ इंडिया और देखिए ये गुलदाउदी सब कितना सुंदर अभी भी खिला हुआ है। कुछ कुछ ख़राब हो रहा है तो एक दो पॉट को खाली करूँगी क्योंकि अब पॉट का ज़रूरत पड़ेगा। इधर देखिए सब मोर पंखी में कितना कुछ निकला हुआ है। और ये मधु कामनी जो मैं ट्रांसप्लांट की थी, देखिए इसमें मेरी गोल्ड फोर ओ क्लॉक कितना सब निकल रहा है। ये देखिए, ये मेरा एक कड़ी पत्ता है जिसमें इतना ज़्यादा पिटूनिया का प्लांट निकला है समर वाला। तो ये जहाँ भी गिरता है निकलता है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और कॉर्नर में जो दो चार पॉट है उसको खाली करूँगी। और देखिए अडेनियम में बिना खाद डाले इतना अच्छा ग्रोथ स्टार्ट हो गया है। और अभी मैं पहली बार इसको लगाई हूँ, इसलिए इसमें अभी कुछ भी नहीं डालती हूँ। और देखिए क्लेंचो तो मेरा इतना ज़्यादा ब्लूम कर रहा है और इतना खूबसूरत लग रहा है कि आप लोग देख सकते हैं। देखिए पूरा मैं इधर का पौधा दिखा रही हूँ और जो बड़ा प्लांट है उसको आगे की हूँ और जो छोटा छोटा डब्बे में लगाई हूँ वो सब पीछे रखी हूँ। लेकिन अब उसको आगे करना है क्योंकि इसमें फ्लावरिंग हो रहा है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और ये मैं अगर टेरिस पे रख देती तो ये फिर पूरा रेड टाइप का हो जाता, लेकिन ये आँगन में रखने से पूरा ग्रीन है और ये मतलब पता ही नहीं चलता है कि ये फ्लावरिंग हुआ है इसमें। और ये देखिए डहेलिया इतना ज़्यादा इसमें वेट हो जा रहा है कि इसका फ्लावर टूट के गिर जा रहा है, इतना बड़ा बड़ा हो रहा है कि गिर जा रहा है। इसका जब भी फ्लावरिंग होता है तो इसमें स्टिक लगाना पड़ेगा मुझे। और पूरा कलियों से भरा हुआ है और जहाँ से मैं कट करती हूँ वहीं पर ब्रांच आके फिर कलियाँ आ जा रही है देखिए। और कितना बड़ा इसका फ्लावर है कि पूरा हथेली से भी बड़ा है देखिए। जिधर जिधर जैसे धूप जाता है उधर उधर घूम के और ये सूरजमुखी के फूल जैसा ये होते जा रहा है सनफ्लावर की तरह देखिए। और जितना भी स्टेम्प काटे हूँ सब में ब्रांच आ गया है और सब पूरा फूलों से भर गया है। और देखिए ये सब अंदर जो मैं दिखा रही हूँ सब मेरा पेंट का डब्बा है जो कि मैं अंदर लगाई हूँ। और रोज़ में भी पूरा फ्लावर को मैं कट कर दी हूँ तो खूब अच्छा बड़ा अच्छा अच्छा ब्रांच आ रहा है। और ये देखिए पूरा कलियों से भरा हुआ है और मैं बस घुमाते रहती हूँ। और देखिए पूरा कलियाँ भर गया है सब, जितना भी कट की हूँ फ्लावर अभी तक। तो ये ऐसे कट करते रहेंगे तो चलते रहेगा। इधर देखिए हैंगिंग प्लांटर मेरा ये पूरा भर गया है पिटूनिया के फ्लावर से, इतना अच्छा लग रहा है पर्पल फ्लावर। और ये पेंजी थोड़ा कम खिल रहा है और येलो कलर काफ़ी अच्छा खिलने लगा है। और ये देखिए टर्टल लाइन का ये मैं सूखा हुआ रख दी थी और पूरा ग्रीन हो गया अपने से। और सूखा हुआ अंदर अंदर कंपोस्ट बन जाएगा और ऊपर से पूरा ग्रीन हो गया। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। मैं कलेंचो को ही दिखा रही हूँ आप लोग से। और अभी दस बारह मेरा बालकनी में है जो कि पूरा रेड हो गए हैं। देखिए बहुत सुंदर लग रहा है। मतलब दो साइड में करके रखी हूँ, दो तीन साइड करके रखी हूँ, आँगन के हर कॉर्नर में कर कर के रखी हूँ। तो आप लोग को अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए जो मैं सुख शांति का पौधा बहुत बड़ा था उसको कट करके मैं छोटा कर दी। इधर पुदीना है और इधर ये अपराजिता जो ट्रांसप्लांट की थी। और देखिए समी का पौधा पूरा कट कर दी थी। और देखिए कितना अच्छा इसमें ब्रांच आया है। अब मैं ऊपर आ गई और ऊपर देखिए सब पौधे का अपडेट दिखा रही हूँ, जितना ट्रांसप्लांट की हूँ वो भी दिखाऊँगी। और देखिए सब में फ्लावरिंग शुरू हो गया है और सबसे अच्छा ग्रोथ इसका है देखिए पिटूनिया का। और इधर देखिए मॉर्निंग ग्लोरी खूब खिल रहा है, देखिए छुप छुप के पीछे पाँच सात फ्लावर खिला हुआ है और दस बजे के बाद स्पेंड होने लगता है। और देखिए ये मेरी गोल्ड सीड से जो निकला है पूरा कलियों से भरा हुआ है। इधर टमाटर का पौधा है, जब पक जाएगा तो हटा दूँगी। और ये सब जो देखिए भिंडी लगाई थी, भिंडी भी काफ़ी अच्छा निकल रहा है, इसमें बहुत सारा बीट्स भी निकलने लगा है। और सबसे अच्छा अपडेट इन सब पौधा का है जो परमानेंट फ्लावर है। देखिए सब में अच्छी अच्छी ग्रोथ आने लगी हैं। इधर भी खूब फ्लावरिंग हो रहा है, सब मैं रोज़ तोड़ती हूँ पूजा के लिए। और ये सब करेला वरेला को हटाना है और थोड़ा जल्दी जल्दी दिखा रही हूँ क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाता है इसलिए। और मैं देखिए क्या काम करने आई हूँ, चलिए आप लोगों को मैं दिखाती हूँ, मेन टॉपिक पर आती हूँ मैं। ये जैसे कि आप लोग देखे थे, इधर देखिए सब मैं छोटा छोटा बॉटल रखी हूँ। अभी कलर पेंट करना बाकी है, लेकिन मैं सोची कि थोड़ा दिखा दूँ। देखिए ये कृष्ण कमल का बेल को भी ऊपर ले आई हूँ उठा के, इसको ट्रांसप्लांट करना है बड़ा पॉट में। और देखिए इधर मूली थोड़ा बहुत बचा हुआ है और मैं हार्वेस्ट कर लेती हूँ। और देखिए क्या करने आई हूँ, जितना भी पर्सलेन पर चुलका है सब मैं यही टॉफ़ी के डब्बा में रखी थी। पूरा सीजन सेव रहा, मतलब इसमें ये छोटा छोटा डब्बा बहुत काम का है। और देखिए मेरा टब टूट गया था, उसको मैं क्या किया अभी आप लोग को दिखा रही हूँ, क्योंकि ये सब फ्लावर लगाने के लिए पूरा बेस्ट होता है। देखिए अभी मैं क्या करने वाली हूँ आप लोग को दिखा रही हूँ। देखिए ये तो कटिंग है और ये पर्सलेन और परचुलिका दस कटिंग अगर आप लाते हैं कहीं से तो काफ़ी लग जाता है। देखिए पॉट टूट गया था एक साइड से, तो पहले तो मैं सोची कि फेंक दूँगी, फिर मैं सोची कि नहीं इसमें आइडिया लगाती हूँ। तो देखिए इसका टूटा हुआ पार्ट था, उसको मैं नीचे ऊपर कर दी जिससे मिट्टी नहीं गिरेगा इसका। और एक एक पॉलीथीन से मैं इसको कवर कर दी। और मैं देखिए इसमें किस तरह लगाती हूँ और कैसे लगाती हूँ अभी दिखाऊँगी। और एक साइड जो टूटा हुआ है उसमें मैं सेलो टेप लगा दूँगी। तो ये टब बहुत काम के हो जाएगा और मैं सब अपडेट आप लोग से दिखाऊँगी। अगर आप लोग के घर भी ऐसा हो रहा है तो ऐसा कर सकते हैं। और ये देखिए कोई पुराना टब नहीं है, ये नया टब ही है, सब एक ही साथ आया है। और देखिए मैं कैसे लगा रही हूँ, इधर से पूरा पौधा लगा दूँगी। इसके बाद से कोई मतलब कुछ सजाने का पत्थर या कोई खिलौना रख दूँगी पत्थर वाला, तो ये काफ़ी अच्छा हो जाएगा। ऐसे पर्सलेन परचुलका में इसका ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये इतना ज़्यादा मतलब इसका एक ग्रोथ हो जाएगा कि इसमें से पानी गिरने का कोई सवाल ही नहीं है। और इधर साइड मैं पानी भी नहीं डालूँगी और स्प्रे बॉटल से ही इसमें यूज करूँगी। तो अभी मैं पूरा इसका मिट्टी को भिंगा दी हूँ खाद उद डाल के, और देखिए सब मैं लगा दी, क्योंकि एक बार लगा के दिखाती तो आप लोगों को काफ़ी टाइम लगता। और देखिए कैसे मैं लगाई हूँ और इसका अपडेट मैं देते रह रहूँगी। इसमें नीम खली और काउडंग कंपोस्ट मिट्टी में निकाल दी, जो कल मैं गाजर का दिखाई थी वीडियो, वही मिट्टी है। कल मैं इसमें लगा के चली गई थी और पानी वानी डाल के और थोड़ा सा खाद ला के मिला दी थी गोबर का। और इसके बाद देखिएगा इसका ग्रोथ कितना अच्छा होगा। और ये तीन चार सब मिठाई के डब्बे में ही रखी थी तो सब टूट गए हैं। अब मिट्टी निकाल के मैं फेंक दूँगी इनको। और देखिए कितना बढ़िया लगने वाला है जब इसमें फ्लावरिंग होगा तो आप लोग को दिखाऊँगी। और जो साइड से टूटा हुआ है उसको सेलो टेप से पीछे से कवर कर दूँगी। कैसा लगा आप लोग को? Thank you.